नमस्ते फ्रेंड्स, Om Shri Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपके लिए लाई हूँ परफेक्ट मार्केट जैसा कंडेंस मिल्क की रेसिपी, वो भी हम घर में बनाएँगे खास ट्रिक और टिप्स के साथ। तो वीडियो ज़रूर पूरा देखिएगा, एक एक सीक्रेट बताऊँगी फ्रेंड्स, नो फेल रेसिपी है। एक ही बार में आप परफेक्ट मार्केट के जैसा कंडेंस मिल्क बना के तैयार करेंगे घर में, वो भी इजी और आसान तरीके से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम गैस में रखेंगे कढ़ाई और गैस को ऑन करेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा लीटर दूध। तो दूध यहाँ पे जो मैंने लिया है टोन मिल्क लिया है, आप फैट मिल्क भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे जो दूध मैंने ऐड किया है वो कच्चा है, आप उबला हुआ भी दूध ले सकते हैं। अब इसी के साथ यहाँ पे हम डालेंगे एक कप चीनी। चीनी और दूध को पकाने से क्या होगा, चीनी कैरमलाइज होगी और जो हमारे कंडेंस्ड मिल्क का कलर है बहुत ही अच्छा बेहतरीन आएगा। तो बस स्टेयर करते रहेंगे, दूध में उबाल आने का इंतजार करेंगे। इस स्टेज में गैस की फ्लेम हाई रखेंगे। तो ये लीजिए, दूध में उबाल अच्छे से आ गया है। दूध को स्टेयर करते रहेंगे और जो साइड में मलाई लग जाएगी कढ़ाई में उसको हम स्क्रेप करके दूध में मिलाते जाएँगे। इस बात का आपको खास ध्यान देना है, दूध को स्टेयर करना हमें नहीं छोड़ना, स्टेयर करते ही रहना है। अब यहाँ पे 10 से 15 मिनट हो गए हैं हमें दूध को पकाते हुए। तो गैस की फ्लेम अब यहाँ पे हम लो टू मीडियम रखेंगे। जैसे जैसे दूध पकता जाएगा आप देख रहे हैं कि कलर बिल्कुल चेंज होता जाएगा। बहुत ही प्यारा गोल्डन कलर आ गया है। यहाँ पे हमें जो दूध को पकाते टाइम हुआ है वो 20 मिनट हुआ है। आप थिकनेस देख सकते हैं कि यहाँ पे अभी थोड़ा सा पतला है दूध। हम और थोड़ा पकाएँगे, आगे हम आपको बताएँगे कि बस कहाँ तक हमें दूध को पकाना है, परफेक्ट टाइमिंग जो रहेगा। तो ये लीजिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बड़े-बड़े बबल्स आ रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बस इसी स्टेज तक हमें कंडेंस मिल्क को पकाना है, यानी कि दूध को पकाना है। तो यहाँ पे जो हमारा कंडेंस मिल्क है बन के रेडी है। गैस की फ्लेम हम बिल्कुल लो रखेंगे। अब यहाँ पे एक सीक्रेट और हम मिलाएँगे, एक बिल्कुल पिंच मीठा सोडा, यानी खाने का सोडा। तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही हमने सोडा ऐड किया, मिक्स करेंगे, एक झाग सी आएगी, हमारा स्मूथ सा क्रीमी सा बिल्कुल कंडेंस मिल्क बन के रेडी हो जाएगा। आप देख सकते हैं। तो बस इसी स्टेज में हम गैस की फ्लेम बंद करेंगे, क्योंकि कंडेंस मिल्क गाढ़ा होने के बाद और भी गाढ़ा हो जाता है। बाई चांस अगर आपका कंडेंस मिल्क बनाते टाइम गाढ़ा हो जाए तो इसमें आप थोड़ा दूध मिला सकते हैं, या पतला रहे तो आप थोड़ा और पका सकते हैं, जैसे भी आपको लगे। अब यहाँ पे अगर बाई चांस आपके कंडेंस मिल्क में लम्स आ जाएं तो आप इस तरह स्टेनर लीजिए, बाउल लीजिए और कंडेंस मिल्क को छान लीजिए। यहाँ पे जो हमारा कंडेंस मिल्क है बिल्कुल परफेक्ट बना है, फिर भी हम ये आपको प्रोसेस दिखा रहे हैं ताकि आपका जो प्रॉब्लम हो वो सॉल्व हो जाए। तो यहाँ पे जो कढ़ाई में लगा हुआ है कंडेंस मिल्क उसे भी हम ऐड करेंगे, फिर चम्मच की मदद से इस तरह हम छान लेंगे।
तो ये लीजिए, यहाँ पे हमने छान लिया है। जो भी स्टेनर में लगा हुआ है कंडेंस मिल्क उसे भी अच्छी तरह से इस तरह निकाल के मिला लेंगे। अब यहाँ पे मैंने लिया है चम्मच, तो एक टिप्स और मैं देना चाहूँगी आपको। तो यहाँ पे अभी काफ़ी गर्म है कंडेंस मिल्क, इसलिए थोड़ी सी कंसिस्टेंसी पतली है, लेकिन जब गाढ़ा होगा तो बहुत अच्छे से ठंडा होगा तो गाढ़ा हो जाता है। तो इस तरह हम बैक साइड स्पून को करेंगे और एक टिप और टिप्स आपके लिए और ज़रूरी है। तो इस तरह आप फिंगर से लाइन ड्रॉ कीजिए। अगर लाइन क्लियर है स्पून में तो यानी कि आपका कंडेंस मिल्क बिल्कुल परफेक्ट बना हुआ है, कंसिस्टेंसी जो है बिल्कुल परफेक्ट है, आप समझ जाइए। तो अब हम चम्मच को रखेंगे साइड में और कंडेंस मिल्क को ठंडा होने देंगे। तो ये लीजिए, यहाँ पे कंडेंस मिल्क पूरी तरह से ठंडा हो गया है। तो आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी की बिल्कुल गाढ़ी हो गई है, जैसे मार्केट के रहते हैं। तो है ना कितना इजी और आसान बनाना कंडेंस मिल्क को घर में। अब तो आप कोई सी भी डिश बना सकते हैं, मिठाई, डेजर्ट या तो सेवई, खीर, कुछ किसी में भी आप डाल सकते हैं कंडेंस मिल्क को। अब यहाँ पे हमारा कंडेंस मिल्क बिल्कुल परफेक्ट रेशो के साथ बन के रेडी है। तो आप घर में बनाइए इजी और आसान तरीके से। अच्छा, आप कंडेंस मिल्क को एक महीने के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं फ्रिज में, लेकिन जो आप बॉटल लें वो कांच की होनी चाहिए या प्लास्टिक की होनी चाहिए। एल्युमिनियम की बॉटल में आप कंडेंस मिल्क को स्टोर मत कीजिएगा। तो आप जो कांच की बॉटल है प्लास्टिक की, उसे एक महीने तक स्टोर कीजिए और अच्छी अच्छी जो मिठाइयों की डिशेज हैं या खीर है सेवई बनाइए और फैमिली के साथ इंजॉय कीजिए। तो अगर ये तरीका, खास ट्रिक और टिप्स मेरे आपको कंडेंस मिल्क में पसंद आए हों तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।